हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल व फेसबुक पेज dhiman rajesh dhiman में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सोल्व करेंगे determinant को उनकी properties के साथ। मैं इससे पहले भी matrices and determinant के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं, जिसमें हम determinant को कैसे सोल्व करते हैं properties के साथ, मैट्रिक्स का इनवर्स कैसे निकालते हैं elementary transformations के साथ, और how to solve system of linear equations with inverse method. तो अगर आप ये वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने उसके लिए एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हैं। और अब शुरू करते हैं आज की वीडियो इस क्वेश्चन के साथ।
हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर एक determinant दिया है थ्री बाई थ्री का और हमें प्रूव करना है a minus b, b minus c, c minus a into a plus b plus c. तो देखिए, जब भी हमें इस टाइप के determinant को प्रूव करना हो तो हमें राइट हैंड साइड जो दी गई होती है उसको एनालाइज करना है। यहाँ पर क्या लिखा है, a minus b, b minus c, c minus a, मतलब हमें कहीं ना कहीं a minus B और b minus सी से शुरुआत करनी है या a minus b, c minus a से शुरुआत करनी होगी। और a minus b, b minus c कैसे आएगा, देखिए यहाँ से a minus b और a minus c ऐसे आएगा। तो हम क्या करेंगे, ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, ये थर्ड कॉलम, हम माइनस कर देंगे first column minus second column and first column minus third column. ये ऑपरेशन लगाएंगे तो हमें यहाँ पर ये मिल जाएगा a minus b, b minus c. और यहाँ पर पहले रो में देखिए जीरो मिलेगा, वन माइनस वन जीरो होगा, यहाँ से वन माइनस वन जीरो मिलेगा। और मैंने आप, आपको पहले भी कहा है पहले की वीडियोस में कि हमें जब भी किसी रोज में या कॉलम में वन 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 मिलता है तो हमें उसको माइनस कर देना है उस रो या कॉलम को, जिससे हमें जीरो जीरो मिल सके, और इससे हमें determinant की कैलकुलेशन में बहुत आसानी हो जाती है। तो हम सबसे पहले ऑपरेशन करेंगे। हमारा पहला ऑपरेशन होगा C one minus C two और दूसरा होगा C two minus C three. C one minus C two इससे जीरो मिलेगा और यहाँ से यहाँ माइनस करेंगे पहले दूसरे कॉलम से और तीसरे कॉलम को तो भी जीरो मिलेगा। देखिए कॉलम सी वन चेंज होगा, कॉलम सी टू चेंज होगा, C three as it is रहेगा। तो C one minus C two, one minus one यहाँ से जीरो मिलेगा और फिर नीचे ए माइनस बी होगा ऐसे, और फिर A cube minus B cube ऐसे, A cube minus B cube. अब दूसरे कॉलम में one minus one, C two minus C three आएगा तो ये आएगा zero one minus one zero, फिर यहाँ मिलेगा हमें बी माइनस सी और नीचे मिलेगा B cube minus C cube. Third column as it is रहेगा वन सी सी क्यूब। अब यहाँ से अगर हम ध्यान से देखेंगे तो सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम में, फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम में A cube minus B cube और B cube minus C cube है, इसके फैक्टर बनाए जा सकते हैं और इसको इस ढंग से लिखा जा सकता है। अब देखिए थर्ड कॉलम के फैक्टर, थर्ड रोज के फैक्टर ऐसे बनेंगे, A cube minus B cube जो कि बराबर होता है A cube minus B cube बराबर होता है A minus B into A square plus B square plus A B. यहाँ पर टू ए बी नहीं प्लस ए बी होता है, और यहाँ पर जब माइनस होता है तो यहाँ पर ये सारी की सारी टर्म प्लस होती है, सिर्फ पहली टर्म माइनस होती है। और जब यहाँ पर प्लस होता है तो ये टर्म प्लस और ये टर्म माइनस होती है। तो ये ध्यान से देखना है बात। A cube minus B cube बनेगा A minus B into A square plus B square plus A B, और यहाँ B cube minus C cube बनेगा B minus C into B square plus C square plus B C, और third column as it is रहेगा। अब ध्यान से देखेंगे तो फर्स्ट कॉलम से और सेकंड कॉलम से, फर्स्ट कॉलम से हमें ए माइनस बी कॉमन मिलेगा, सेकंड कॉलम से बी माइनस सी कॉलम मिलेगा, तो हम कॉमन ले लेंगे, taking common A minus B and B minus C from C one and C two. First column से और सेकंड कॉलम से A minus B, B minus C respectively common ले लेंगे। जब हम कॉमन ले लेंगे तो इसको बाहर लिख देंगे A minus B, B minus C को। अब फर्स्ट रो से हमें रहे मिलेगा zero zero one, second row से ए माइनस बी हम कॉमन ले चुके हैं वन मिलेगा, बी माइनस सी कॉमन ले चुके हैं वन मिलेगा और सी अपनी जगह पे रहेगा। अब सेकंड हम फर्स्ट कॉलम से कॉमन ले रहे हैं, फर्स्ट कॉलम से, तो ए माइनस बी यहाँ भी कॉमन होगा तो ये बचेगा A square plus B square plus A B, क्योंकि ये तो कॉमन आ चुका ऐसे, ये भी और ये भी, तो यहाँ बचेगा B square plus C square plus B C, और देखिए थर्ड कॉलम का लास्ट एलिमेंट रहेगा C cube, as it is लिखा जाएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो हम इसको एक्सपेंड कर सकते हैं along first row, expanding along R one. तो क्या मिलेगा हमें, देखिए A minus B, B minus C as it is रहेगा बाहर, और यहाँ से जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो मिलेगा, यहाँ जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो मिलेगा। हमें सिर्फ लास्ट एलिमेंट जो है वो रखेंगे, वन इंटू determinant वैल्यू क्या, ये एलिमिनेट हो जाएगा, ये बाकी जो बचेगा उसकी वैल्यू determinant की, तो वन वन, और सेकंड रो में A square plus B square plus A B, और यहाँ B square plus C square plus B C. अब जब इसको एक्सपेंड करेंगे तो हमें मिलेगा one into B square plus C square plus B C, फिर माइनस यहाँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगी तो minus A square minus B square minus A B. अब देखिए यहाँ से बी स्क्वायर बी स्क्वायर खत्म हो गया, C square plus B C minus A square minus A B. अब इसके बाद देखिए यहाँ से मिलेगा सी स्क्वायर, यहाँ से माइनस ए स्क्वायर, ये बी सी ये ए बी, तो इनको इकट्ठा करेंगे, A minus B, B minus C बाहर एज इट इज रहेगा, और जो स्क्वायर वाली टर्म है उनको इकट्ठा कर लेते हैं और जो बिना स्क्वायर वाली टर्म है उनको अलग से इकट्ठा करेंगे ऐसे। तो C square minus A square को लिख सकते हैं C minus A into C plus A, और यहाँ से B C minus A B में से बी कॉमन आएगा तो हमें मिलेगा सी माइनस ए। और लास्ट स्टेप में सी माइनस ए कॉमन ले रहा हूँ मैं, सी माइनस ए यहाँ से कॉमन, यहाँ क्या मिलेगा सी प्लस ए और यहाँ मिलेगा बी, और ये बाहर एज इट इज चला हुआ है A minus B, B minus C. और लास्ट स्टेप में क्या हो गया फिर A minus B, B minus C, C minus A, और लास्ट में हो गया A plus B plus C. इसको मैंने लिख दिया है लास्ट में रीअरेंज करके A plus B plus C, और यही हमारा आंसर है राइट हैंड साइड। हमारा अगला क्वेश्चन है determinant of x plus four two x two x two x x plus four two x two x two x x plus four is equal to five x plus four into four minus x square. ये हमें प्रूव करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको डेल्टा के बराबर सपोज कर लेंगे और फिर जो राइट हैंड साइड है उसको हमने स्टडी करना है, आंसर उसी से मिलना है। तो हमें हमें फाइव एक्स प्लस फोर चाहिए, तो यहाँ पर देखते हैं four five x plus four कैसे मिलेगा, अगर हम टू एक्स टू एक्स और इस एक्स को ऐड कर लें या फिर टू एक्स टू एक्स और इस एक्स को ऐड कर लें, मतलब हम सभी रोज़ को या सभी कॉलम्स को ऐड करके किसी एक रो या कॉलम में लिख दें तो हमें फाइव एक्स प्लस फोर मिल जाएगा। और यही ऑपरेशन हम करेंगे।
R one plus R two plus R three, हमने रिजल्ट फर्स्ट रो में लिखना है। अब जब रिजल्ट फर्स्ट रो में लिखेंगे तो two x plus two x plus x, ये मिलेगा हमें फाइव एक्स प्लस फोर। यहाँ से भी two x plus x plus two x, five x plus four. यहाँ से भी two x plus two x plus x, five x plus four. हमारे सिर्फ फर्स्ट रो चेंज होगी, बाकी सेकंड और थर्ड एज इट इज लिखी जाएंगी। अब फर्स्ट रो को स्टडी करिए, देखिए फर्स्ट रो में क्या लिखा है, five x plus four, five x plus four, five x plus four. तो हम कॉमन ले लेंगे five x plus four first को फर्स्ट रो से, taking common five x plus four from R one. तो आर वन में जब five x plus four common आ जाएगा बाहर तो आर वन में लिखा जाएगा वन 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 और second and third rows as it is रहेंगी। उसके बाद देखिए मैंने कहा है जब भी किसी रो या किसी कॉलम के एलिमेंट बराबर हो जाते हैं तो हम उनको माइनस कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे, C one minus C two ये ऑपरेशन यूज करेंगे और फिर C two minus C three, जिससे क्या होगा C one minus C two, C two minus C three, तो यहाँ भी जीरो मिलेगी, यहाँ भी जीरो मिल जाएगी। देखिए फर्स्ट एंड सेकंड चेंज हो जाएंगे तो थर्ड कॉलम अनचेंज रहेगा। अब फर्स्ट कॉलम क्या आएगा, one minus one, one minus one, इन दोनों की माइनस करनी है तो ये रहेगा जीरो। फिर टू एक्स माइनस, यहाँ लिखेंगे two x minus x minus four और नीचे लिखेंगे two x minus two x. इसी तरह से यहाँ क्या लिखेंगे, सेकंड माइनस थर्ड, तो वन माइनस वन यहाँ जीरो आएगा, फिर यहाँ x plus four minus two x और नीचे two x minus x minus four और last column as it is one two x x plus four. अब देखिए इसके बाद फर्स्ट रो मैंने एज इट इज लिख दी यहाँ पर और second row two x minus x से मिला हमें एक्स और माइनस फोर, यहाँ माइनस एक्स प्लस फोर मिला और लास्ट सेकंड रो का last element as it is. अब third row two x minus two x zero मिली, टू एक्स माइनस एक्स से हमें मिला एक्स और माइनस फोर, आगे एक्स प्लस फोर।
अब देखिए, क्योंकि फर्स्ट रो में हमारे पास दो जीरो जा चुकी हैं तो हम एक्सपेंड कर देंगे इसको along first row, expanding along first row. तो हमें क्या मिलेगा, five x plus four as it is रहेगा बाहर, और यहाँ जीरो यहाँ जीरो, तो यहाँ एक्सपेंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फर्स्ट दो एलिमेंट से हमें थर्ड एलिमेंट के साथ शुरू करना है। और ये देखिए, ये थर्ड एलिमेंट, इसके रो और कॉलम डिलीट हो जाएंगे, बाकी जो determinant बचेगा टू बाई टू का वही हमारा आंसर हो जाएगा। फिर तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो के साथ वो जीरो ही मिलेगा। तो x minus four, x minus four को स्क्वायर करेंगे, हमें मिलेगा x minus four, x minus four whole square. अब देखिए, दो नंबर की सब्ट्रैक्शन जब हम करेंगे, जब दो नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे और उसके बाद होल स्क्वायर लेंगे, तो वो नंबर कॉम्यूटेटिव हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये हुआ कि हम x माइनस फोर को फोर माइनस एक्स भी लिख सकते हैं, और यही हमारा राइट हैंड साइड होगा, क्योंकि x माइनस फोर का जो स्क्वायर होगा वही फोर माइनस एक्स का स्क्वायर होगा, इसलिए यही हमारा प्रूफ है इस क्वेश्चन का।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने सीखा determinant को कैसे सोल्व किया जाता है उनकी properties के साथ। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले इसी तरह की maths के ऊपर वीडियो देखने के लिए। अगर आपने ये वीडियो फेसबुक पेज के ऊपर देखा है तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much.